उपचुनाव से पहले कांग्रेस के लिए दोहरी मुश्किल है। उसके कई अपने पहले ही उसे छोड़कर जा चुके हैं और जो बचे हैं वही पार्टी के लिए मुश्किल बन रहे हैं। चुनाव से पहले शुरू हुए आरोप प्रत्यारोपों के दौर में बीजेपी गड़े मुर्दे उखाड़ उखाड़ कर कांग्रेस को घेरने की कोशिश कर रही है। इस लड़ाई में उनका हथियार बने हैं kamal nath सरकार में मंत्री रहे विधायक umang singhar, जिन्होंने सरकार में रहते हुए digvijay singh पर आरोप लगाए थे कि दिग्गी अवैध रेत, शराब, ट्रांसफर उद्योग चला रहे हैं और सरकार को ब्लैकमेल कर रहे हैं। वैसे तो ये कांग्रेस का अंदरूनी मामला था, पर अब बीजेपी ने सिंगार के आरोपों के बहाने दिग्गी को घेरने की तैयारी शुरू कर ली है। बीजेपी विधायक रामेश्वर शर्मा ने मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan को पत्र लिखकर उमंग के आरोपों की सीबीआई जांच की मांग की है। यानी digvijay singh को घेरने की पूरी तैयारी है। अब भले ही ये एक चुनावी शगुफा हो, पर यह तो तय है कि कांग्रेस थोड़ा बहुत ही सही उलझेगी जरूर, वो भी अपनी ही पार्टी के विधायक के कारण। बीजेपी के लिए ये तो हींग लगे ना फिटकरी और रंग चोखा वाली बात हुई।